नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel DC geography classes में। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं Jharkhand TGT previous year questions को। झारखंड टी.जी.टी का जो एग्ज़ाम 2016 में बहाली आई थी उसका एग्ज़ाम 2017 में हुआ था। तो काफ़ी सारे एस्पिरेंट का ये डिमांड था और काफ़ी सारे लोगों का ये कहना था कि सर झारखंड टी.जी.टी का क्वेश्चंस मिल नहीं रहे हैं, तो उसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये आपको प्रीवियस ईयर का हम आपके सामने लेके आए हैं। क्योंकि जो हमें प्रश्न मिले हैं वो काफ़ी क्लियर नहीं थे, ब्लर था, तो उसको हम टाइप करके आपके सामने लेके आए हैं ताकि आपको पढ़ने और समझने में दिक्कत ना हो। तो चलिए आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं और झारखंड हाई स्कूल यानी कि टीजीटी जो भूगोल से भूगोल सब्जेक्ट से संबंधित जो प्रश्न आए थे उन सारे प्रश्नों को आज हम लोग देखने की कोशिश करते हैं और समझते हैं कि आखिर कौन से यूनिट से और किस यूनिट से किस प्रकार के प्रश्न बने हैं। हमने इसको अलग-अलग यूनिट वाइज करके रखा है और यूनिट वाइज ही हमने प्रश्नों को टाइप भी किया है। तो चलिए देखते हैं आज का सबसे पहला प्रश्न है आपका स्क्रीन के सामने और देखिए प्रश्न को और समझने की कोशिश कीजिए। तरल अवस्था में निकेल और लोहे से बनी पृथ्वी की सबसे भारी और सबसे आंतरिक परत को क्या कहते हैं? ये काफ़ी इजी है। तो जो सबसे भारी होता है, आपको पता होगा कि जो हमारा अर्थ है, पृथ्वी है हमारी, ठीक है, ये तीन परतों में इसको डिवाइड किया गया है सुएज महोदय के द्वारा, सियाल, सीमा और निफे में। तो जो ऊपर सी, ऊपर की सीमा है इसको हम लोग भूपरपट्टी यानी सियाल कहते हैं, बीच वाला को सीमा और नीचे जो हमारा परत है उसको निफे कहते हैं। तो आंतरिक परत सबसे अंदर तो निफे ही है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर निफे है। और एक चीज़ और यहाँ कॉन्सेप्ट समझिएगा कि भारी बोला है, पृथ्वी की सबसे भारी, तो जो भारी होगा जो भी परत, वो स्वाभाविक सी बात है कि धरातल के सबसे नीचे पाई जाएगी। तो सबसे नीचे कौन सी परत है? तो नीफे है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए इसे भी आप समझ सकते हैं, जो हमारा सियाल है, सीमा है और निफे है। तो सियाल का जो यानी हमारा जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, इंटरनल स्ट्रक्चर है, इससे और कौन-कौन क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो ये आपका जो डिसकंटिन्यूटी होता है उससे प्रश्न बन सकता है, जैसे Conrad discontinuity, Moho discontinuity, Repetti discontinuity और गुटेनबर्ग, और एक लास्ट में है लेहमैन। तो इन सारे को आप देख सकते हैं और स-, अ, मतलब हो सकता है कि अगले बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न रहेगा, ठीक है, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखते हैं।
पृथ्वी की कौन सी परत में मुख्य रूप से लोहे और मैग्नीशियम के सिलिकेट होते हैं? ठीक है, लोहे और मैग्नीशियम के सिलिकेट होते हैं। ओके, तो जब हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना को देखते हैं, ठीक है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना तीन भाग में बटा हुआ है, सियाल, सीमा और निफे। तो जो सीमा है यानी जिसको हम लोग क्रस्ट, मेंटल और कोर कहते हैं, ठीक है, मेंटल, तो इसी में जो सीमा है सिलिका और मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये मेंटल की बात हो रही है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मेंटल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इस चीज़ को समझिए कि जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, ठीक है, उसका जो सबसे निचला परत होता है वो निफे कहलाता है, ये तो आपको भी पता होगा। हाँ, ये प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन, और क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी के अनुसार मेंटल की मोटाई कितनी है। तो इसका जो मोटाई होता है मेंटल का वो उनतीस सौ किलोमीटर के, के बीच होता है। यही यहाँ आपके सामने था कि जो जियोग्राफिक जो सोसाइटी है, ठीक है, नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी, उसके अनुसार पृथ्वी का जो मेंटल है, ठीक है, वो अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर है, जबकि यहाँ आपका ऑप्शन में अट्ठाईस सौ अस्सी नहीं है, यहाँ उनतीस सौ है, इसीलिए राउंड फिगर में उनतीस सौ को यहाँ माना गया है। ओके, अगर नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के अनुसार मेंटल की मोटाई पूछे तो वो अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर है, लेकिन चूंकि ये ऑप्शन में नहीं है इसलिए इसको उनतीस सौ माना गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की निम्न में से कौन सा भाग सबसे गर्म है? ठीक, तो सबसे गर्म भाग कौन सा है? तो जो इन, इनर कोर है, आंतरिक कोर है जो पृथ्वी की, वही सबसे ज़्यादा गर्म है। और आपको पता होगा कि जैसे जैसे हम पृथ्वी के नीचे यानी धरातल में हम अगर नीचे जाएंगे तो इसका जो टेम्परेचर है वो क्या होता है, बढ़ते जाता है। तो सबसे पहले सियाल होगा, सीमा होगा, तब निफे, यानी भूपर पट्टी, मेंटल और कोर। तो कोर में ज़्यादा तापमान होगा, तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ है, सबसे ज़्यादा जो गर्म होगा वो आंतरिक कोर होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी परत पृथ्वी की सबसे पतली परत है? अब सबसे पतली पूछ रहा है, तो सबसे पतली अभी हम लोगों ने देखा था परपट्टी को, ठीक है। जो हमारा पृथ्वी की आंतरिक संरचना को अगर देखें तो जो पृथ्वी का ऊपरी परत है वो सबसे पतली है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंटल के ऊपरी हिस्से की सघनता का विस्तार कितना है? अब मेंटल क्या पूछ रहा है, पूरा पृथ्वी का नहीं, मेंटल की ऊपरी परत का या ऊपरी स्तर का जो सघनता है, डेंसिटी है, उसके बारे में। तो इसका करेक्ट आंसर है 3.2 से 3.5 ग्राम घन प्रति घन, ठीक है। तो इसको अगर आप देखिएगा पृथ्वी की आंतरिक संरचना को, तो उसमें जो डेंसिटी है, जो सबसे हल्का होगा उसका डेंसिटी कम होगा, और जैसे जैसे जो पदार्थ या जो भी मेटल्स भारी होते हैं उनका डेंसिटी भी बढ़ते जाता है। तो जो हमारा क्रस्ट है उसका जो डेंसिटी है वो 2.7 से लेके 3 तक है, और मेंटल की बात करें तो 3.4 है अपर मेंटल की, ठीक है, सॉरी पूरे मेंटल की 3 पॉइंट से लेके 3.4 तक के मेंटल का जो डेंसिटी है वो है। वहीं अगर कोर को देखें तो इनर कोर और आउटर कोर, तो आउटर कोर का जो डेंसिटी है वो 5 है और जो इनर कोर है उसका डेंसिटी 13 है, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न हो सकता है कि अगले बार पूछें, और पूछने की प्रबल संभावनाएं हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मोहो की कठोरता को स्केल के अनुसार निम्न में से कौन सा पदार्थ सबसे कठोर है? अब यहाँ देखिए, जो मोहो स्केल है जिससे हम लोग किसी भी मेटल्स का जो हार्डनेस होता है, कठोरता होता है, उसकी हम लोग मापन करते हैं। तो इसमें जो सबसे कठोर होता है वो हीरा होता है, और हीरा के बाद होता है कोरंडम। तो चूंकि ऑप्शन में आपका हीरा है नहीं, तो इसलिए ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट है, कोरंडम। जब आप मोहो स्केल को देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। जो सबसे हार्ड जो मेटल है वो डायमंड है, और इसका जो स्केल है, जो मोहो स्केल में इसका जो मा-, मान है यानी पैमाना जो है वो 10 है, ठीक है। पूरे मोहो स्केल को 10 यूनिट में माना गया है। जो 10 है वो सबसे ज़्यादा हार्ड होता है। तो सबसे ज़्यादा हार्ड इसमें डायमंड है, उसके बाद कोरंडम है जिसका जो कठोरता है वो 9 है, उसके बाद टोपाज आता है, देन क्वार्ट्जाइट आता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है इन सारी चीज़ों को। सबसे जो हार्ड है वो डायमंड है, ध्यान रखिएगा, उसके बाद कोरंडम है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नेबुलर चक्रिका प्रतिमान में, अब यह प्रश्न को समझिएगा, नेबुला चक्रीय चक्रिका प्रतिमान में सबसे बड़ी अनसुलझी समस्या क्या है? यानी जो रहस्य बना हुआ है, जो समस्या है जो अभी तक सुलझी नहीं है, वो क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ग्रहाणु प्रतिमान, यानी जो ग्रहाणु परिकल्पना का कॉन्सेप्ट था वही अभी तक अनसुलझी है, ठीक है। तो यही था आपका ऑप्शन नंबर सी, इसका करेक्ट आंसर। और बाकी ऑप्शंस को भी आपको देखना है और समझना है, हम ज़्यादा डिस्कशन में नहीं जा रहे हैं क्योंकि आपको एक प्रश्नों का लेवल को देखना है और समझना है।
नेक्स्ट है आपका ग्रहाणु परिकल्पना। ग्रहाणु परिकल्पना का प्रतिपादन या प्रस्तुत किसने किया? तो इसका ऑप्शन है थॉमस चैम्बरलिन और फॉरेस्ट मॉल्टन, करेक्ट आंसर। अगर और ऑप्शन में देखिए तो चैम्बरलिन यहाँ भी है, चैम्बरलिन इसमें भी है, ठीक है। तो ग्रहाणु परिकल्पना चैम्बरलिन दिया है, लेकिन चैम्बरलिन के साथ ये फॉरेस्ट मॉल्टन को भी आपको याद रखना है, क्योंकि यही फंसा देगा। जो अभी तक आपने पढ़ा है ग्रहाणु परिकल्पना चैम्बरलिन, तो चैम्बरलिन केवल अगर आपको याद रहा है तो फंस जाएंगे। आपको तीनों ऑप्शन में चैम्बरलिन मिलेगा, एक ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। अब चैम्बरलिन के साथ कौन है तो वो आपको ध्यान रखना है, फॉरेस्ट मॉल्टन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेबुला परिकल्पना के किस प्रतिमान में सूर्य और ग्रहों के बीच कोणीय वेग वितरण की मुख्य समस्या है? ठीक है, तो इसमें जो समस्या है वो लाप्लासियन जो मॉडल है, प्रतिमान है, उसमें है। तो करेक्ट आंसर इसका सी होगा। ओके, क्वेश्चन को समझिएगा और अपने स्तर से भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने 1755 में नेबुला परिकल्पना विकसित की थी? तो नेबुला परिकल्पना कौन विकसित किए थे? Immanuel Kant. ओके, हम सभी ऑप्शन पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि समय काफ़ी अधिक हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, समीपतम टी टॉरी तारा। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, टी टॉरी तारा। ओके, पृथ्वी से कितनी दूरी पर है? टी टॉरी तारा के बारे में अगर आप देखेंगे तो इसी के बारे में पूछ रहा है कि इसका जो पृथ्वी से दूरी है वो कितना है। तो ये टिटौरी तारा पृथ्वी से 400 वर्ष प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। जो डिस्टेंस मापा जाता है ये प्रकाश वर्ष में मापा जाता है पृथ्वी से किसी भी अगर ग्रह या उपग्रह की अगर हम मेजरमेंट करते हैं तो, ठीक है। ये है आपका पृथ्वी हमारी और ये है टिटौरी तारा, और इन पृथ्वी और टिटौरी तारा के बीच का जो डिस्टेंस है वो 400 प्रकाश वर्ष है। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द अर्थ शिफ्टिंग पुस्तक किसने लिखी? तो ये द अर्थ शिफ्टिंग जो पुस्तक है ये चार्ल्स हैपगुड ने लिखी है, ठीक है, चार्ल्स हैपगुड ने लिखी है। इसके बारे में थोड़ा सा और आपको जानना चाहिए। एक कॉलेज है स्प्रिंगफील्ड कॉलेज, ठीक है, इसी कॉलेज में लॉस्ट कॉन्टिनेंट यानी खोया हुआ महाद्वीप के बारे में एक प्रोजेक्ट चल रहा था, यानी इसको हम कह सकते हैं कि एक जैसे स्कूल कॉलेजेस में होता है ना प्रेजेंटेशन, तो उस तरह का प्रेजेंटेशन चल रहा था जिसमें लॉस्ट कॉन्टिनेंट यानी खोया हुआ महाद्वीप के बारे में कुछ चर्चा चल रही थी, ठीक है। तो इसी समय एक छात्र ने सवाल, एक छात्र के सवाल ने अटलांटिस के खोए हुए महाद्वीप की जांच करने के लिए एक क्लास प्रोजेक्ट को प्रेरित किया। अब एक जो लड़का था वो जो लॉस्ट कॉन्टिनेंट, खोया हुआ महाद्वीप है, उसके बारे में जानने की कोशिश की, ठीक है, और इससे रिलेटेड एक प्रोजेक्ट बनाया और उसी प्रोजेक्ट में जो होपगुड थे इन्होंने अपना दिमाग लगाया और इनका कुछ मन में विचार आया, तो इन्होंने संभावित तरीकों की जांच की, यानी क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है जिसके कारण जो महाद्वीप, जो महाद्वीप है वो खोई हुई है, अभी तक उसका मतलब पता नहीं लगाया जा चुका है, ठीक है। तो इसी के कारण उन्होंने अपने तरीके से इसके बारे में विचार किया और बड़े पैमाने पर पृथ्वी पर परिवर्तन हो सकता है, इनका ऐसा मानना था। और इसी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने अठारह सौ अंठावन ईस्वी में द अर्थ शिफ्टिंग क्रस्ट एक पुस्तक का प्रकाशन किया और इसी में जो महाद्वीपीय का बहाव का जो अस्तित्व था उसको नकार दिया गया, यानी ड्रिफ्ट नहीं हुआ है बल्कि शिफ्ट हुआ है, इनका ये कहना था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह कथन किसने कहा था कि चंद्रमा ने मूल रूप से पृथ्वी के जलीय और वायुवीय भागों से जल और वायु ली होगी और उसका वायुमंडल भी रहा होगा। ये स्टेटमेंट पूछ रहा है किसका है, तो David Brewster, William Smith, Immanuel Kant और इमैनुअल स्वीडनबोर्ग। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका ऑप्शन हम आंसर नहीं बता रहे हैं, ठीक है। जो सबसे पहले इसका आंसर बताएगा उसके लिए तारीफ की बात होगी। आप ढूंढ के और कोशिश कीजिएगा आंसर बताने का कमेंट बॉक्स में। ओके, क्वेश्चन नंबर तेरह का नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है चट्टानों के निर्माण के दौरान अपनाया जाने वाला सही क्रम क्या है, यानी कौन से चट्टान सबसे पहले बनती है, उसके बाद कौन से चट्टान और फिर कौन से चट्टान। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी, सबसे पहले लावा का निर्माण होता है, ठीक है। उसके बाद लावा का जब ठंडा हो जाना होता है तो इससे जो चट्टान बनती है उसको आग्नेय चट्टान कहते हैं। और जब आग्नेय चट्टान का टूट फूट कर कहीं एक जगह सेडिमेंट यानी जमाव हो जाता है तो उसको सेडिमेंट्री यानी अवसादी चट्टान कहते हैं। और अवसादी चट्टान में अगर इसका रूप बदल जाए तापमान के कारण और दबाव के कारण तो उसको हम लोग रूपांतरित चट्टान या कायांतरित चट्टान के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर है। आज का लास्ट प्रश्न है, किस प्रकार की चट्टानों में विभिन्न खनिज तलों या परतों में होते हैं? क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा और जब तक दो बार तीन बार क्वेश्चंस को, इस क्वेश्चन को खासकर नहीं पढ़िएगा, क्वेश्चंस नहीं समझ में आएंगे। किस प्रकार की चट्टानों में विभिन्न खनिज तलों या परतों में होते हैं? किस प्रकार के चट्टानों में विभिन्न खनिज, ठीक है, किस प्रकार के चट्टानों में विभिन्न खनिज तलों या परतों में होते हैं? तो अवसादी चट्टान अभी हम बताएं कि जो भी चट्टानों यानी जो आग्नेय चट्टान है, जब उसका कटाव छटाव होता है तो जब वो चट्टान बनते जाती है तो वो अवसादी चट्टान होती है, इस प्रकार का, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक। और यही सेडिमेंट्री रॉक में ज़्यादातर खनिज पाए जाते हैं, तो इसलिए इसका, इस, अ, क्वेश्चन का सही आंसर सी है। ओके, आपको ध्यान रखना है अवसादी चट्टान में। आज यहीं तक हम लोग पंद्रह पंद्रह क्वेश्चंस रोज देखने, अ, देखेंगे टीजीटी झारखंड का। अगर हम पूरा एक साथ बनाएंगे तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा और आपको इंटरेस्ट भी नहीं आएगा। तो हम लोग पंद्रह पंद्रह क्वेश्चंस करके पूरे डेढ़ सौ प्रश्नों को हम लोग कवर करेंगे और क्वेश्चंस के लेवल को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आई होप कि जो लोग टीजीटी प्रश्न यानी प्रीवियस ईयर प्रश्न की डिमांड कर रहे थे उनके लिए ये सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर हमारे Telegram channel से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए धन्यवाद।